हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter quadratic equations of class 10th ICSE from Selina concise book exercise 5B का 10th, 11th and 12th sum. सबसे पहले 11th और 12th को डिस्कस करेंगे और सबसे एंड में 10th को करेंगे। तो सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट देख लेते हैं। इक्वेशन क्या है? Solve equations given below using factorisation method. Factorisation method को यूज करके हमने इसको सॉल्व करना है। Factorisation Method पे अलग से मैंने एक वीडियो डाल रखी है जिसमें मैंने एक ट्रिक बताई है कि आप लोग बहुत इजीली फैक्टर्स फाइंड आउट कर सकते हो। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप उसे भी देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला काम आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे देखने को लग रहा है कि ये एक Quadratic Equation नहीं है, तो सबसे पहले हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। सिंप्लीफाई का क्या मतलब कि पहले इस ब्रैकेट्स को हटाएंगे। ब्रैकेट हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस x को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इस वन को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। x को करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू एक्स स्क्वायर, फिर क्या आ जाएगा प्लस एट एक्स, वन को करेंगे टू एक्स, फिर क्या आ जाएगा eight is equal to, similarly इधर भी वही करेंगे, x into x x square plus x into three three x plus seven into x seven x plus seven three ज़ा ट्वेंटी वन। अब हम लोगों ने क्या करना है कि ये जो सारी टर्म्स हैं इनको एक साइड पे कर लेना है, इसको इधर लेके आना है। तो टू एक्स स्क्वायर, इधर एक्स वाली जो टर्म है इसके साथ ही लिख लो, ये इधर आके नेगेटिव हो जाएगी, इन दोनों को ऐड करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा टेन एक्स। इधर जो एक्स वाली टर्म है सेवन प्लस थ्री टेन आएगा, इधर लेके आओगे तो क्या हो जाएगा माइनस टेन एक्स। यहाँ पे हमारे पास क्या है एट, ये इधर पॉजिटिव है, दूसरी साइड पे जाके हो गया negative is equal to zero. ठीक है जी, अब इसको सॉल्व करिए, इन दोनों को माइनस करोगे तो आपके पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ये प्लस का माइनस का कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आपके पास कितना आ जाएगा माइनस थर्टीन। अब यहाँ तक हमारी इक्वेशन बन गई। इसके बाद हमने इसके फैक्टर बनाने हैं, बट फैक्टर बनाने के लिए मैंने आपको बताया हुआ है कि हम मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं। मिडिल टर्म कौन सी होती है, एक्स वाली। यहाँ पे एक्स वाली टर्म कोई है नहीं, तो यहाँ पे क्या करना है आप लोगों को, ये देखिए कि थर्टीन जो है वो किसी नंबर को स्क्वायर करने पर बन सकता है, नहीं बन सकता, क्योंकि थर्टीन जो है वो प्राइम नंबर है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखना, एक्स स्क्वायर थर्टीन को इस तरीके से लिख सकते हैं, रूट थर्टीन का स्क्वायर। इक्वेशन को कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, स्क्वायर के साथ रूट कैंसिल हो जाता है, इक्वेशन वही की वही रहेगी। हम ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमने फैक्टर बनाने हैं। हमें एक फॉर्मूला पता है, हमारे पास क्या होता है, a square minus b square किसके इक्वल होता है हमारे पास, a plus b and a minus b. ठीक है जी, यहाँ पे वही फॉर्म बन रही है हमारे पास, a square minus b square हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे ए की जगह पे क्या है एक्स, बी की जगह पे क्या है रूट थर्टीन, ए प्लस बी लिखोगे पहले, फिर a minus b लिखोगे इज इक्वल टू जीरो। अब दो का प्रोडक्ट कब जीरो होता है, या तो पहले वाला जीरो हो या दूसरे वाला जीरो हो। That means इधर x plus root thirteen is equal to zero हो या फिर x minus root thirteen is equal to zero हो। तो यहाँ से आपके पास x की वैल्यू क्या आ जाएगी, नेगेटिव ऑफ रूट थर्टीन, इधर से क्या आ जाएगी, पॉजिटिव ऑफ रूट थर्टीन, ये आपका आंसर आ जाएगा। अब ट्वेल्थ सम देखिए, यहाँ पे ये जनरल इक्वेशन वाला सम है कि यहाँ पे कोई नंबर नहीं है, एबीसी की फॉर्म में दिया हुआ है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। एक्स स्क्वायर ये ब्रैकेट खोलनी है, एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करना है, बाहर नेगेटिव साइन है तो ये जब अंदर जाएगा तो माइनस ऑफ ए एक्स हो जाएगा, ये फिर से plus minus minus of b x हो जाएगा, plus a b is equal to zero. अब देखिए यहाँ पे कि इन दोनों में से कुछ कॉमन निकल सकता है, ये ऑलरेडी ये स्प्लिट होगी टर्म, ठीक है जी, हमें ज़रूरत नहीं पड़ी इसे स्प्लिट करने की। एक्स निकाला कॉमन, यहाँ पे अंदर क्या बच जाएगा, एक्स माइनस ए, इधर देखिए कुछ कॉमन निकल सकता है, बी दोनों में कॉमन है, बी निकल जाएगा कॉमन। यहाँ पे हमें चाहिए एक्स माइनस ए, इधर भी एक्स माइनस ए बनाना है, बट यहाँ पे एक्स जो है वो नेगेटिव है तो हम नेगेटिव को कॉमन निकाल लेंगे, अंदर क्या बच जाएगा, पॉजिटिव ऑफ एक्स। अब यहाँ पे नेगेटिव को कॉमन निकाला है तो अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, बी निकल गया बाहर, यहाँ पे क्या बचेगा, सॉरी ए बच जाएगा, बी को बाहर निकाला तो ए बच जाएगा। यहाँ पे अब x minus a, x minus a दोनों में कॉमन है तो बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बच जाएगा, ये वाला एक्स, इधर क्या बचा, minus b is equal to zero. अब दो का प्रोडक्ट कब जीरो होता है, इधर x minus a is equal to zero और x minus b is equal to zero, इसमें से एक एक्स की वैल्यू आ जाएगी ए, इसमें से कितनी आ जाएगी बी। ठीक है जी, अब चलते हैं टेंथ सम की ओर। टेंथ सम भी बिल्कुल इलेवन से मिलता है, यहाँ पे दो ब्रैकेट थी, यहाँ पे ब्रैकेट एक है, बाहर एक कांस्टेंट नंबर है। तो आप क्या करोगे, इसको दोनों के साथ मल्टीप्लाई करोगे, इसको दोनों के साथ मल्टीप्लाई करोगे, ये स्टेप आ जाएगा। अब सारी टर्म्स को एक साइड पे करना है, सारी टर्म्स एक साइड पे की, जो प्लस माइनस होता है उसको कैंसिल आउट कर दिया तो आपके पास ये चीज़ बच गई। मैं ये जल्दी जल्दी बता रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको इलेवन सम एक्सप्लेन कर दिया है, फिर भी अगर आपको टेंथ सम में कोई प्रॉब्लम आएगी तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास कांस्टेंट टर्म नहीं है, दोनों एक्स वाली है, एक एक्स स्क्वायर वाली है, एक एक्स वाली है। तो यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे भी आप स्प्लिट नहीं कर सकते, तो इन दोनों में से देखिए कुछ कॉमन निकल सकता है। यहाँ पे x कॉमन निकल जाएगा, x निकल गया कॉमन, आपके पास बचा टू एक्स माइनस थ्री। अब फिर से वही केस, दो का प्रोडक्ट कब जीरो होता है, या तो पहले वाला जीरो हो या दूसरे वाला जीरो हो। इसमें से x की वैल्यू आ गई जीरो, इसमें से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये उधर जाके हो जाएगा पॉजिटिव, ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो हो जाएगा डिवाइड। ठीक है जी, ये आपके पास दोनों वैल्यूज आ जाएंगी। If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel.